मैं TV पर आऊंगा? हाँ कब? आज आज ही? अच्छा ये बताओ तुमको यहां काम करना अच्छा लगता है? नहीं तो क्या ये तुमसे जबरदस्ती काम कराते हैं? नहीं, ऐसे मिलते हैं, 20 रुपे रोज दोस्तों, अकसर ऐसा कहा जाता है कि अगर बॉलिवुड में कुछ बड़ा करना हो, तो इस इंडस्ट्री में आपके अच्छे कनेक्शन जरूर होने चाहिए लेकिन कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपनी मेहनत और टैलेंट के दम पर इस बात को गलत साबित करने की ताकत रखते हैं और आज हम एक ऐसे ही शांदार एक्टर के बारे में बात करेंगे जिसने इस बात को तो गलत साबित किया ही है साथ ही साथ अपने खुद के टैलेंट के दम पर लाखों नहीं बलकि करोडो फैंस बनाए और अपनी लाइफ स्टोरी से उन्होंने बहुत सारे लोगों को जी हाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं हिंदी सिनेमा जगत में चैलेंजिंग रोल्स के लिए पहचाने जाने वाले एक्टर राजकुमार राओ के बारे में जिनका जन्म वैसे तो बहुत ही साधारन परिवार में हुआ लेकिन उन्होंने खुद की मेहनत और लगन के दम पर इंडस्ट्री में अपना एक अलग ही नाम बना लिया है। पी वी आर लगाया जाता था और पूरी फैमिली आंगन में बैठ कर चार से पांच फिल्में एक साथ देखते थे। इसी तरह से राजकुमार राओ को बचपन से ही फिल्मी दुनिया का चसका लग गया था। वो उन फिल्मों के अलग-अलग किरदारों की कॉपी करते और उनकी तरह एक्टिंग करने की कोशिश करते थे। असवी क्लास में एक स्टेज परफॉर्मेंस करने का मौका मिला। ये उनकी लाइफ का एक टर्निंग पॉइंट था। ये स्टेज परफॉर्मेंस करने की वजह से उनकी एक्टिंग के प्रती दीवानगी और बढ़ गई। उनके उपर एक्टर बनने का जुनून सवार हो दरसल राजकुमार राओ उस समय शारुक खान से बहुत ही प्रभावित थे, क्योंकि उनका मानना था कि जब शारुक खान बिना किसी कनेक्शन के फिल्मी दुनिया पर राज कर सकते हैं, तो वो क्यों नहीं? और इसी सोच के साथ वो आगे बढ़ते रहे. अपने कॉलेज के दिनों में राजकुमार राओ थियेटर के लिए पागल थे, वो कई बार साइकिल चला कर गुडगाव से दिल्ली जाते थे, कई बार वो बस में भी ट्रैवल करते थे और बस में मौजूद लोगों को अपना दर्शक मानते थे, वो किसी कलाकार की तरह बस म आदमी, कभी एक स्टाइलिश नौजवान बन कर वो एक्टिंग करते और लोगों के चेहरे के एक्स्प्रेशन को अब्जर्व करते। फिल्म इंस्टिट्यूट में एक्टिंग कोर्स के लिए अपलाई किया और उन्होंने वहाँ दो साल तक एक्टिंग की कई बारीकियां सीखी। FTII ने राजकुमार राव को न सिर्फ एक्टिंग सिखाई बलकि उनका प्यार अन्विता पॉल उर्फ पत्रलेखा से मुलाकात भी उनकी FTII में ही हुई। वहाँ एक शॉर्ट फिल्म की शूटिंग के दौरान उन्हें एक दूसरे से प्यार हो गया था। ये दोनों फिल्म सिटी लाइट्स में भी एक साथ नजर आ चुके हैं। इसी साल उन्होंने अपने सपनों को पूरा करने के लिए मुंबई आने का फैसला लिया। रोजाना हजारों लोग सपनों की नगरी मुंबई आते हैं अपने सपनों को सच करने के लिए। वैसे ही राजकुमार राओ भी आये। लेकिन यहां फिल्मी दुनिया में अपनी जगह बनाना इतना आसान नहीं था। उन्होंने शुरुआती दौर में ऑडिशन के लिए कई धक्के खाए और उन्हें हर तरफ से रिजेक्शन ही मिला। कभी रंग को लेकर तो कभी बॉडी को लेकर। अपना गुजारा करने के लिए उन्होंने कई छोटी मोटी एड फिल्में की। उन एड फिल्मों में वो दसवे नंबर पर खड़े रहते थे। वो इससे तकरीबन दस हजार महीना कमा लेते थे। लेकिन कई दिन ऐसे होते थे जब उनके पास कुछ नहीं होता था। उन्हें अपने दोस्त को फोन करके खाने का जुगाड करना पड़ता था। गुजरते वक्त के साथ साथ उनका आत्म विश्वास डग मगाने लगा। उन्हें लगने लगा कि शायद वो इंडस्ट्री के लिए नहीं बने हैं। वो हताश निराश हो चले थे। लेकिन तभी किसमत ने उनका दरवाजा खट-खटाया। और साल 2010 में राम Gopal Verma की फिल्म रण में उन्हें एक छोटा सा रोल मिल गया। लेकिन ये फिल्म उनकी किसमत नहीं बदल पाई। उनका रोल ही इतना छोटा था कि किसी ने उन्हें नोटिस ही नहीं किया। जिसके बाद साल 2010 में उनकी जिंदगी में एक जबरदस्त टर्निंग पॉइंट आया। उन्होंने न्यूस पेपर में पड़ा कि दिबाकर बनर जी एक फिल्म बना रहे हैं। और इस फिल्म में उन्हें एक नए चेहरे की तलाश थी। ऐसे में राजकुमार राव ने अपने हाथ से ये मौका जाने नहीं दिया। इस फिल्म के लिए उन्होंने तीन से चार राउंड के ओडिशन्स दिये। और फाइनली राजकुमार राव की जोली में LSD आ गई। इस तरह उन्होंने बॉलीवुड की दुनिया में अपना पहला कदम रखा। LSD के बाद एकता कपूर की रागिनी MMS और बिजोई नामबियर की शैतान मूवी में राजकुमार नजर आए। LSD में उनकी एक्टिंग देख अनुराग कश्यप इतने इंप्रेस हुए कि उन्होंने राजकुमार को गैंग्स ओफ वासिपर 2 में कास्ट कर लिया। अपने काम के प्रती राजकुमार इतने जुनूनी है कि अपने रोल में पूरी तरह ढलने के लिए, वहां की बोलचाल की भाशा सीखने के लिए वो वसिपुर गए और वहां के लोगों के बीच कई दिन भी गुजारे। इसी साल राजकुमार राओ फिल्म तलाश में एक पुलिस सब इंस्पेक्टर का रोल करते नजर आए। राजकुमार राओ आमिर खान के जबरदस्थ फैन हैं। उन्होंने तलाश फिल्म सिर्फ इसलिए की ताकि वो आमिर के साथ काम कर सकें। राजकुमार राओ को एक नई पहचान दिलाई। इस फिल्म के लिए राजकुमार राओ को फिल्म फेर बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर के अवार्ड से भी नवाजा गया। इसके बाद आई हंसल महता की फिल्म शाहिद। इस फिल्म के लिए राजकुमार राओ को नैशनल अवार्ड से भी सम्मानित किया गया उसके बाद उन्होंने सुपर डुपर हिट फिल्म, क्वीन, सिटी लाइट और हमारी अधूरी कहानी जैसी फिल्मों में छोटे लेकिन प्रभावशाली रोल किये फिल्म राप्ता में उनका एक लुक पूरी फिल्म पर भारी पड़ गया था, वो पूरा दिन सिर्फ एक कॉफी और एक गाजर पर गुजार देते थे। उससे भी बड़ी बात तो ये हुई कि राजकुमार राव शुद्ध शाकाहारी हैं, लेकिन उन्हें अपनी इस फिल्म के लिए मीट भी खाना पड़ा, ये उनके एक्टिंग करियर का सबसे चुनौती पूर्ण काम था। स्त्री राजकुमार राव के करियर की सबसे सक्सेसफुल फिल्म रही है, जहां फिल्म ने 180 करोड का लाइफ टाइम बिजनेस किया था, इसमें आडियन्स ने राजकुमार की कॉमेडी टाइमिंग को बहुत अप्रीशेट किया, जहां विक्की टेलर का कैरेक्टर सबको दूसरे पार्ट ने कई नए रिकॉर्ड बनाए और वर्ल्ड वाइड टोटल 850 करोड से ज्यादा की कमाई की, पर क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म में विक्की के रोल के लिए राजकुमार फर्स्ट चॉइस नहीं थे, फिल्म के लिए पहले आयुश्मान खुराना को ल फिल्म में राजकुमार से बेटर परफॉर्म कर पाते या नहीं? फिल्मों में अपनी बहतरीन परफॉर्मेंस के कारण राजकुमार राव वर्ल्ड वाइड फेमस हो गए हैं, पर ये सब इतना आसान नहीं था जितना लगता है. बॉलिवुड में छोटी कहानियों से बॉलिवू